नमस्कार दोस्तों, आप सभी का study quiz with Nirmala YouTube channel पर स्वागत है। अभी जस्ट मैंने कलाम प्री REET 2.0 का पेपर एसएसटी अपलोड किया है, उसे सॉल्व कीजिए। ये psychology का पेपर है, इसमें 30 प्रश्न हैं, इन्हें सॉल्व कीजिए और देखिए कि आप कितने सही कर पाते हैं। अपना स्वयं का मूल्यांकन कीजिए और मेरे साथ बने रहिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज 5 सितंबर को कलाम प्री REET 2.0 करवाया गया है kalam academy sikar के द्वारा। बहुत सारा, बहुत सारे स्टूडेंट्स ने ये एग्ज़ाम दी है। तो देखिए प्रश्न कैसे आए थे, इन्हें सॉल्व कीजिए और पता कीजिए आपकी तैयारी कैसे चल रही है। जैसे पहला प्रश्न था बांडुरा से संबंधित कि बांडुरा के अनुसार प्रेक्षण अधिगम में विभिन्न प्रक्रियाएं शामिल है जो एक निश्चित क्रम का अनुसरण करती है, उनका क्रम बताना था। पहला प्रश्न है। दूसरा प्रश्न है, देखिए दूसरा प्रश्न क्या है। दूसरा प्रश्न आया था, दूसरा प्रश्न देखिए, दूसरा प्रश्न था शिक्षा का अधिनियम 2009 से संबंधित। तीसरा प्रश्न है, विकास के सिद्धांतों के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है। गलत पूछा गया था, उस ऑप्शन बताना था इन चारों में से कौन सा गलत है। चौथा है, उत्तर बाल्यकाल की विशेषता नहीं है। पांचवा है, मैं धीरे धीरे पेपर को आगे बढ़ा रही हूँ, आप पॉज कीजिए और अपने क्वेश्चन सॉल्व कीजिए। पांचवा प्रश्न देखिए, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 के संदर्भ में किस कथन से आप असहमत हैं? तो वो बताना था कौन सा कथन है जिससे आप असहमत हैं। छठा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा क्रियात्मक अनुसंधान से संबंधित नहीं है, वो ऑप्शन आपको ढूंढना था। सीखने के प्रतिफल को निर्धारित मापदंडों के साथ किस शैक्षिक सत्र में शामिल कर लिया गया है। आठवां बुद्धि से संबंधित आया था कि बुद्धि को किस योग्यता के रूप में परिभाषित किया जा सकता है या किया जाता है। नवा प्रश्न देखिए, नवा प्रश्न किससे संबंधित है? एक प्रविधि जिसमें अनुक्रियाओं का क्रम स्थापित किया जाता है जो अंतिम अनुक्रिया के बाद पुरस्कार लाभ दिलाती है और तत्पश्चात पीछे की ओर कार्य करती है, वह कहलाती है, वो बताना था। दसवां प्रश्न है, सूची एक को दो से सुमेलित करना था। मानसिक आयु, बुद्धि लब्धि, मानसिक परीक्षण और चतुष्ट समीकरण। एक तरफ मनोवैज्ञानिकों के नाम दिए गए थे, स्टर्न, बीने, स्पीयरमैन और जे एम केटेल। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से किस अवस्था को अभिप्रेरणा की सर्वोत्तम अवस्था के रूप में समझा जाता है, वो बताना था। फ्रायड के अनुसार माता-पिता के आदेश की अवज्ञा जैसे निषेधात्मक व्यवहार किस अवस्था में अत्यधिक प्रकट होता है। फ्रायड की यहाँ चार अवस्थाएं दी गई थी, इनमें से बताना था। तेरहवां प्रश्न, पियाजे के अनुसार निम्नांकित योग्यताओं के उद्गम का सही क्रम क्या है, वो बताना था। चौदहवां आलपोर्ट से आया था कि शील गुणों का सही युग्म कौन सा है। पंद्रहवें में आगमनात्मक तर्कणा से संबंधित प्रश्न था। सोलहवां प्रश्न कंसेप्ट कंसेप्ट बेस्ड था। एक छात्र रात में अपने दोस्त की बारात में शामिल होना चाहता है, परंतु उसी समय अपने माता-पिता के साथ खरीदारी करने में भी करने भी जाना चाहता है। इस स्थिति को कहा जाएगा, यानी शादी में भी जाना चाहता है और माता-पिता के साथ खरीदारी करने भी जाना चाहता है, तो ये कौन सा द्वंद्व होगा। कौन सी विशेषता आकलन की नहीं है, सत्रहवें प्रश्न में बताना था। अठारहवां है, व्यक्तिगत भिन्नता में सम्मिलित क्षेत्रों का सही युग्म है, वो बताना था। उन्नीसवां, निम्नलिखित में से कौन से वंशानुक्रम के नियम का संबंध सोरेनसन से है, यानी कि कौन सा नियम वंशानुक्रम वंशानुक्रम का नियम सोरेनसन ने दिया है, वो बताना था। बीसवां पावलोव के सिद्धांत से संबंधित था। एक व्यक्ति कुत्ते को बिस्किट देने से पहले बिस्किट के बॉक्स को खड़खड़ाता है। जब व्यक्ति बॉक्स को खड़खड़ाता है तो कुत्ता लार टपकाने लगता है, अतः बॉक्स का खड़खड़ाना है और कुत्ते का लार टपकाना एक प्रकार का है। बताना था कि क्या है वो, यूसी एस या सी आर था, सी एस सी आर था, C S you C R था या you C S U C R था। इक्कीसवां प्रश्न, एक बालक का भाषा विकास मुख्यतः निर्भर करता है, बताना था किस पर निर्भर करता है। बाईसवां है, निम्नलिखित में से असत्य कथन का चयन कीजिए, कौन सा कथन असत्य है। तेईसवां, निम्न में से कौन सा संप्रत्यय रचनात्मकवादी पाठ्यचर्या के अनुप्रयोग से संबंधित नहीं है। चौबीसवां है, प्रतिभाशाली बालकों की पहचान करने के लिए हमें सबसे अधिक महत्व देना चाहिए, किसे देंगे वो बताना था। पच्चीसवां है, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता मुख्यतः अवधान कमी संबंधी विकार ग्रसित बालक की नहीं होकर डिस्लेक्सिया की है। छब्बीसवां प्रश्न देखिए, मंदबुद्धि बालक की विशेषता नहीं है वो बतानी है। अट्ठाईसवां, निम्न में से कौन सी प्रबलन की प्रस्तुति का संबंध सकारात्मक दंड से है। अट्ठाईसवां प्रश्न, अधिगम की विशेषता नहीं है वो बताना था। उनतीसवां देखिए, कोहलबर्ग के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा नैतिक विकास का स्तर है। कोहलबर्ग ने तीन स्तर बताए थे, पश्च, रूढ़िगत और पूर्व, ये तीन बताए थे, पश्च, रूढ़िगत और उत्तर, है ना। तो इनमें से कौन सा आया है वो देख लिए।
और लास्ट प्रश्न था, अधिगम के संप्रत्य निर्माण एवं समस्या समाधान जैसे घटक किसके द्वारा प्रतिपादित किए गए हैं, ये बताना था। तो आप इन तीस प्रश्नों को सोल्व कीजिए, देखिए, अपना मूल्यांकन कीजिए, आपकी पढ़ाई कैसी चल रही है, आपको और कितने दिन यानी कि बीस दिन बचे हैं पेपर में, तो आपको इन बीस दिनों में और क्या पढ़ना है वो समझिए। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपने अभी तक घंटी को नहीं दबाया है तो घंटी दबाइए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। ओके, धन्यवाद।